हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं तकराया हैमर्ट तकराया बारूत फटा गोली गन में से निकली और किसी को जाकिल लगी पर ये गोली किसको लगी ये पता ही नी चला क्योंकि हमें ये शेल होटेल के एक कमरे में से मिलाता है कमरे में एक लाश पड़ी लाश के सिर में से काफी खून निकल रहा था और वो खून गोली लगने से नहीं निकला था किसी ने उसके सिर पे इस फुल्दान से मआड़ा था फुल्दान मारते ही तूड गया इतनी जोर से मार फौरन मर गई हो कि बिचारी पर अगर वो लड़की फुल्दान से मरी है तो फिर गोली किसे लगी और ये गोली चलाई किसने कमरे में ना तो गन थी और ना ही गोली गन नहीं गोली नहीं तो फिर कमरे में ये शलाया कहा से आपको विश्वास नहीं होगा वो बाब सुनके जो हमें पता चली और जब पता चली तो सबने यही कहा गोली इसने चलाई थे इसने आप खुदी देख लीजे आप खुदीजेए जाई आप तो अपारे घानोंगी फ्लिजज एप ठीजेए प्लीजेए आप सबनेशने लीजेए जोग क्या भी आए निए पूल्दान पे खोन आए इस लड़की का ही है हाँ लगता तो वैसे ही है समझ में यारा है ये मारने वाना फूल्दान ऐसे ही छोड़कर क्यों गया मतलब सर वो आदमी इसे मारने के लिए आया था उस आदमी को इस बात की जरा भी फिकर नहीं थी के अगर उसके उउल्दान पे इस फुल्दान पे मिल गए वो पकड़ा जाएगा देख दे इस पुल्दान पर उस पारने वाली के उउल्दान है भी या नहीं ये क्या है वाइन की बॉर्ड़ तो ये प्लेंग कार्ट्स लगता है यह बे कोई पार्टी बाटी चल लेगे थी पार्टी तो शुरू होने से पहले ही खतम भी बेचारी को मार दिया किसीने सर जो लोग आ होंगे इसके साथ उन मेंसे किसीने मार दिया होगा ऐसे हां अगर अभी तक कोई बूचने कैसे नहीं आया किसे को शक कैसे नहीं हुआ उसके घरवालों को तो शक होना चाहिए था देखो जारा इसके पर्स में है है कोई मोबाइल फोन अगरा ऐसा देखो इसके पती का यह घरवालों का नंबर होगा उनको ख़बर देनी पड़ेगी फ्रेडिक्स, हुएक जरा रिसेप्शन पर जाकर पूच चाच परो इस लड़की के बारे में जिस कमरे में से यह लाश मिली है यह कमरा किसके नाम पर बुक था? रानी जी के नाम सर रानी मतलब वो लड़की जिस के लाश वहाँ पर यह कमरे में? जी हाँ जब रानी जी यह कमरा बुक कर रही थी तब आपको पता था कि वो इसी शहर की रहने वाली है हाँ कौन-कोन आय था रानी से मिलने? सर तीन लड़किया ही थी उनसे मिलने से मिलने सर रानी ज रिविभर पता थीकी है से मिलने पता के है सर रानी रानी को रहने यह थी के रहने वाली है को प्र यहाँ ओले के कमरे में क्या कर रही ओगी? सरा, हमारा अंदाजा ठीक था सर, रिसेप्शनिस भी यही कह रही है, इरानी ने ये कमरा एक किटी पार्टी के लिए बुक किया था सर, किटी पार्टी के लिए? और कौन पून आया था यहापे? सर, इसके साथ और तीन लडकियां थी, सर. अच्छा, इन तीनों लडकियों को होटल में आते जाते हुए किसे ने देखा? रिसेप्शनिस ने इन तीनों को आते हुबे तो देखा, लेकिन जाते हुबे नहीं देखा, सर. उसे तो उन तीनों की शाकल भी ठीक से याद नहीं है इसका मतलब खोन तो इन तीनों लडकियों में सही किसे ने किया है नहीं तो भागती क्यों? किसी को बुला ती अल्ला मचाती? तीन लडकियां गडबड है, अभिवейств गडबड है गडबड तो है सर रिसेप्शनिस के पास इन तीनों लड़कियों के नाम और पते तक नहीं है सर ये डाइरी में यहां पे चार लेटर्स लिखे हुए आर सी पी एन ये उन लड़कियों के नाम होंगे सर किसे कितने पॉइंट्स मिले किया स्कोर हुआ आप वो लिखते हैं ना आर तो ये रानी है बेचारी सी पी एन क्या हो सकते है नाम ये सर इसे के मोबैल से थुणते हैं किस-किस लड़कियों के नाम सी पी और एन से शुरू होता हैं देखो दरा फ्रिटिक्स ये सारा सामन ध्यान से एविडिन्स बैंग में रख लो और फोरें से के लड़ में बेच दो और अभी जी सरु देखो कुशिश करो फिंगर प्रिंच उठाने की इस नोट पैट से सरु ज़ा हाँ मिल गए सरु तिनों रट्पियों के नाम ये गए हैं थी से है चांदनी थी से है प्रीती और एन से मिदी जड़ धुंडो इन तिनों और ले के आओ पियो रोग में ये एक किटी पार्टी किसने रखी थी ने रखी थी रानी ने पिर क्या हुआ तुम गई हुटल हाँ मैं गई थी हुटल में करीबन करीबन दो बचे फिर क्या हुआ पता रानी मरी कैसे आप आप मुझसे क्यों बोच रहे हैं मुझे क्या बता मैं मैं तो जैसी कमरे में गुसी मैंने रानी के लाश दे की थी परश पर फिर मैं इतना गबरा कही कि मुझे कुछ नहीं पिला दरवाजा फिलावत हाँ मेरा मतलब है जैसी मैंने खटटाया अपने आप खुल गया अंदर कोई था? नहीं कोई नहीं जाद करके बताओ कुछ देखाओगा तुम्ने वहाँ शाय वह मुझे कुछ याद थी आरे सितना मैं पर लाश को देखे तख अबरा गई थी जाद करो देखाओगा तुम्ने कुछ तुम्ने कुछ थी हाँ वह शायद्ब वर्श मर कुछ गिरा था क्या वह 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 थी किसी बस का टिए बस का टिए सरच जब अपने कि मैं हो के पहुँछी तो अव्य देखा कि शानी वहां पर मारी पड़ी है होटल के रूrichten कुम्स का दूर्वादा खुलाथा? हा जगा वा भुछा झा खुलाथा या जाकर रेखा से पूछों की जब बाँर के जब ख hug Really? जब आपो फुछ से के व कमरे से बाहर की तो असमें की था दुछ भाइर भाइर रे ख sincer पूछ पूछ पूछने की का जोओ थैसिए बाद रहा है पूछ जायए था कि अब है जो बाद उच्छ एपशने के बाद तुम ने बाद राद निकलने के बाद तुमने दरवाज बंगिया था? यह एंज टो नए अए एक अझाले आगा लिए गलाए यह उत्था यह वाता लाज देखने के बाद लाज जेए वाद तुमने किसे को बुला है क्यों प्लाएजिए विछ निया में हटी जए नहीं। मेर चुर्मा जाने से रहनी जाए जानी की जानी रापस खूए, जिल जाने फुनिया है अधिक नाधनी जानी जानी एंग रहनिजिफों। यह डादनी एंग आगए वहाए? तो आधनी एंगए किसी के पैरों के आवास सुनी थी हूँ रानी को मारा किस थी मैं नहीं जानी आपको किसी पे शुक है नहीं ऐसे कैसे हो सकता है कोई तो होगा रानी का दुश्मन ने तो मेर उसका खून क्यों वा अच्छा यह बता यह रानी का पती ताबर का पे रानी का पती सब उसके अपने पती से बिलकुल नहीं बंदी थी यहां तक कि बोलचाल भी नहीं थी आपस में बंदी नहीं थी मतलब है सर उसके पती उस पर शक करते थे और कही बार उस पर हाथ भी उठाय था उनोने रानी का पती उसे मारता था? जी मुझे तो लगता है कि उसी ने बारा होगा उसे अच्छा अगर हमें तो लगता है कि रानी का कूप तुम तीनों में से ही किसी ने किया जल में कमरा बुक्किया वो समान लेके नहीं आई सिर्फ एक पर्स लेके चली आई क्या होगा यहां पर? वे एक छोटी सी छोटी चीज पर भी नज़र लखो सर एक छोटा सा बाल भी मिल जाए ना तो हम खोमी तक पॉच सकते हैं कोली कर्शल मतलब सर यहां पर गोली चली है? गोली चली अगर यहां पर तो पर लगी किसे? यहां पर कहीं और तो खुण दिखनी रहा? यहां पर गोली चलने की आवाज सोनी किसी लिए? सर अगर ऐसा होता तो यहां पर हंगामा हो जाता? मालूमें हंगामा हो जाता यहां पर खुण हो गया और आपनों को पता भी नहीं चला सर क्या भी? अगर एक पिस्स conventional ऍेए किया गया हो तो गोली का शेल वहीं फेगर फेरेगा जहांपे थे फाइयर खिया हो रई तो सब अगर यहा पर ऐसा लगता है कि फाइयर किया ही नहीं हो यह मैं भी सोच रहा हूँ कि अगर फाइयर नहीं हुआ थो फेर जो गोली का शेल हो यहां पर आया कहा से? सर शायद ऐसा भी हो सकता है कि गोली किसी और जगे पर चली हो और कोई इस शेल को इस कमरे में ले के आया हो और हो सकता है और यह भी हो सकता है कि शायद यह गोली पिस्टल में से नहीं रिवॉल्वर में से चली है रिवॉल्वर में इसे सरू? हम् गोली रिवॉल्वर में इसे चली और चुकी रिवॉल्वर में जब गोली चलती है तो शेल रिवॉल्वर में इसे गिरता नहीं उसी में रहता है तो शायद ये शेल एक रिवॉल्वर के साथ इस कमरे में आया है मतलब शर, इस कमरे में एक रिवॉल्वर भी था? वो सकते है, अगर सर, रानी का खून तो, बुल्दान के मारने से वा एग न, सिर पे? बूल्दान मारने से हुआ है पर शायद इस कमरे में एक रिवॉल्वर भी था पाधिया? बसका टिकेट? पर और एक गोली का शेल मिला आहे है, हाँ, शायद रिवल्वर का है, नहीं रिवल्वर तो अबी नहीं मिला है सानुके, अधिश लास को गौल से दिखो, और पताओ के इसे गोली लग एंगा है बॉस कितनी बार बताया, इसे गोई गोली वली ने लगी इसके सरपर इसना बडा चोट का निशान दिखाई नहीं देता तुम्हें सादूँखिया, अबिजीत को अबिजीत को होड़े के कमरे में एक बुलेट का शेल मिलाए अभी जीद को होटल के कमरे में अगर अंडे का मिले तो इसका बतलब यह नहीं हो कि इसको अंडे से मारा याँ देखो सारूं कि तुम्हारा मूड अगर इस गुंगे की वज़े से खराब हो ए तो इस लाश पर निकालो संजे जो गुंगे को तुम्हों तो मुझे दो तीन दिन तो बस फिर मैं बताओगा इस गुंगे का मैने क्या किया बस या तो लैब में यह गुंगा रहेगा या मैं रोगा बस Sir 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 वह आप कहे रहे थे ना कि इस लाश के सर पर चोट लगी है इस वास पर जो हमें खून मिला है वो भी इसी लड़की का है तो बात साफ है कि खून इसी वास से किया गया तो फिर सर वो गोली का शेल? तो पर या उस शेल को तुम लेब में लेक आओ फिर देखते हैं और कोई भी नहीं गया था उस होटिल के कमरे में लेकिन हमारी हो यूद कि निशान थोड़ी ना है उस वास पर देखी देखी मैंने कुछ ने किया है और अगर कोई टेस्स पचा हो तो मैं तेयार हूँ और वैसे भी खूण तो इन दोनों में से किसी ने किया होगा क्या मतलब है तुमारा तिक खूण हम दोनों में से किसी ने किया है सबसे पहले तुम गई थी न उस कम्रे में गई थी कि नहीं तो रानी का खूण इसी ने किया है इसी ने किया है इसी ने मैंने मानता हूँ सर, हमसे गल्ती हो गई कमरा देने से पहले हमें अच्छी तरह बात कर लेनी चाहिए थी रानी मेडम से पर सर, मेरा दावा है कि गोली यहां पर नहीं चलिये तो फिर यह गोली का शेल यहां पर आया कैसे? है? शायद रानी मेडम अपने पर्स में लाई होंगी क्या फिर रानी के बाद एक रिबॉलवर होगा यह बताओ, इस कमरे में से कुछ निकाला किया है? सर, लॉंड्री बॉय ने कुछ सामान निकाला था बलाओ से एक में लॉंड्री बॉय को बलाग लेकिया जी तुमने यहां इस कमरे से कुछ निकाला था? सर, मैं यहां आया मैंने टेबल साफ की और वो गंदा टेबल क्रॉथ पड़ा था जिसे में ले किया उके उसमें देखा था क्या था? नहीं वो टेबल क्रॉथ अभी का है? लॉंड्री में, सर चलो देखा सर, यह वाला, यह वाइड़ा टेक में, टेक आमें देख में दो सर, यह वीयर के बॉटल के टुकड़े हैं जो मैडम से तूड़ गए थी, सर इसलिए मुझे बुलाया गया था टेबल के कपड़े बदलने के लिए देखा मतलब सर, यह वीयर की बॉटल टूटी नहीं बलकि चान बुच के तोड़ी गए ताकि यह गण ठिकाने लगाई चाह सके सर, अभीची तन तो कमाल कर दिया आखिर गण ले ही आई अरे, डॉक्टर तारिका, आप कह रही है तो कमाली होगा वरना यह तो मेरे लिए छोटा मोटा कामी है लो भाई, अभीची तो मेरे लिए छोटा मोटा कामी है अभीची तुम्हारा प्रमोशन फटाए दो सुर्ण, एक निशान में लाए गण पेसे तुम्हारा तरीका, इन तीनो के उलियों के निशान लेकर देखो, मैच होता है इस निशान के साथ जी सर्ण, आप में से किसने गण चुपाई थी बोलो सर्म मैने तो जिन्दगी में कभी गन देखी भी नहीं अच्छा इस गन के ओपर जो उगलियों के निशान है वो इन तीनों में से किसी के नहीं है क्या तो फिर सर कमरे में घोली कशल आया नहां से अलिका जड़ा फिंगरप्रिंट देना दो जिस इस क्या है इस फिंगरप्रिंट पर तो लाईन है इस कार है जी सर, रखता है एक गोली चदाले वाले के उंगली में इस कूई स्तार है कटने का निशान तहर और दिखाता मेनी एक मिनिट में देखो आ कि यह देखो भाल शानी की उंगली पारिक्वाइव आरीगा तुमने लाश क्यों आज्विशान लिये ना? जी सर, चलो, मैंच करके देखते हैं बॉस, ये निशान इसी की उंगली का है या नहीं, कम जाए जी सर, ये रानी की हिसकार वाली उंगली का निशान है, इसका मतलब गोली रानी नहीं चलाई रग्सर, रानी नहीं बोली चलाई थी? सर, मेरा तो पूरा दिमाग घुम रहा है सर, अगर ये रानी मर चुकी है, तो फिर ये गन केसे चला सकती है सर? अरे फेड़ी, ये गोली उसने मरने से पहले चलाई होगी मतलब होटेल में आने से पहले? हाँ, वोटल में आने से पहले गोली चलाई और फिर एक रिवॉल्वर है वोटल के अंदर किसी तरीके से शेल गिर गिर गिया हूँ फ्रिडिक्स, तुने राणी के पती का कुछ पता लगा? फोन लगाऊ उसका? सर, उसी दिन से लगातार फोन कर रहा हूँ सर, घंटियां बज रही है, वो उठा नहीं रहा हूँ पता लगाओ ये राणी का हस्बंड रहता कहा है ची, कहिए? ये, राणी का घर है न? हाल, लेकिन, कहाल है? राणी का शहर में घर होते हुए भी उसे होटल का कमरा बुक करना पड़ा है होटल में? ये आप, ये आप क्या कह रहे है? होटल ब्लू पैरड़ाइस तो राणी ने वहाँ एक कमरा बुक जिया तो किटी पार्टी हाँ हाँ, बताया था उसने मुझे, तो राणी ने ये नहीं बताया कि कोई उसका खून करना चाहता है ये, ये, आप क्या क्या रहे है? कर दो बैर सब यहाँ नहीं आई है, तो आपने कुछ ने किया? फदा लगाने की कोशिश ने की, का है वो? ये, मैं वो, मैं? ये, मैं मैं क्या लगा रखी है? है, होटल के कमरे में किसे ने खून कर दिया राणी का? क्या? राणी का खून? राणी का खून? क्या रखी है, क्या रखी है? ये, साबी तो कुछ ने है, मैं राणी के आसपास देने मारे लोगों से पूछाज का जाना है ये, परकिंग लोट अटेंडन और है? ये, राणी मैडम जिसका कून वा रहा है तो जब गाड़ी पार्क कर रही की, तब आप पार्किंग लॉट में तो जी साब, मैं ही था है साब, तो राणी में सब कुछ आजीप से थी जीप से थी जीप से थी ये, साब तो राणी के गाड़ी अभी पार्किंग लॉट थी अच्छी तरसे जाकर चेक करो, आपको आगे, जैसा, अबाई, जब खोन हुआ, रानी माइनम का, तब दोपेर का वक्त था, तो दोपेर को आप सभी लोग यही पर थे, जी, तो रानी के कमरे में किसी को जाते हुए या उसके कमरे से किसी को आते हुए देखा आप लोगों, मैं आपने कम्रे में था, friendly शाम तक कमरे से भारी नहीं निकली, अच्छा, किसी के भागने कि या चलने की आउजसों थे, भागने की तो ने, पर हाँ, करिभ उसी वसी वस्ट किसी के पैरो की चलने की आउज आई थी मुझे, हॢँ, और कुछ सुना है। फैरो की आउज पा पाच्छे कदम अगर वो आदमी लिफ्ट या फिल्डी तक गया होगा साफ तो कम से गम उसे फंदरा सोना कदम चलना पड़ेगा पाच्छे कदम बाद गायब हो गया तो फिर वो आदमी आखिर गायब कहा हो गया अब जी जी चे कदम एक दो तीन चार, पाच, छे सर इसले खुनी को सीडी या लिफ तक जाने की जूरत नहीं पड़ी क्योंकि छे कदम में वो यह इस कमरे में खुष किरा कॉन रहे था इस कमरे था इस कमरे था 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 अर अभी तक नहीं लोटा है अब मैंजर तुम तो कह रहे थे कि सभी लोग यहां गए तुमने पूछ ताज करने की भी कोशिच नहीं की चपराब, खुलो दरवादा सर यह तियर है यह तियर है उनकी ताव कुछ बदू आरियो प्रेड़ी हाँ सर परिफिम की खुश्बू के साथ साथ बदू भी आरिया सर अज़ा किसी ने कार में मच्छ मानने की दवाई चिड़क दिया लिजिश्तर तो गार्में तो रानी की्मी बेटि पजलर के एक जॅने के माली होगी यो किसिने कैसे माली होगी यह मच्छर मारनी की दावाइड इताаз है ममन्हें उन सभी जगों का पता करना होगा जहांपे मुंसी पार्ति वारों किस प्रे चिड़का था एक बगवान इस आदमी ने क्या अर्थ दुनादी कम रेकी एक मिलेट यागी किसी भी चीज़ को हार्थ मत लगाईए अब लीज़ दूर खड़े हो जाईए यागी हर एक चीज़ से फिंगर प्रेंट उठा लो हर एक चीज़ से आप जरा यानने वाले आदमी का नाम और पता दीजे जे जी सर्थ सर्थ जब आप मुंसिबल कॉपरेशन में जाके पुष्टाच की तो पता चला के पिछले दो दिनों में करीब चालीज जगों पर मच्छर मारने के दवा इस प्रे की गई है चालीज जगों पर मच्छर मारने की दवा स्प्रे किये इसका मतलब है ये रानी इन चालीज जगों में से किसी भी एक जगे पर हो सकती है हाँ सर्थ तो पता कैसे चले किस जगे पर गई थी कहा गई थी सर्थ इन चालीज जगों में से एक ये केकी नगर है जो रानी के घर के और उस होटल के बीच में पढ़ता है जहां पर रानी का पून वाई सर्थ इसका मतलब केटी पाटी में जाने से पहले ये केकी नगर गई होगी सर्थ ये द्रूब नाम के आदमी ने अपना नाम और फता नकली लिखवाय होगा है सर्थ नाम नकली मतलब सर करवड़ है यह शायद इसी आदमे ने रानी का खून किया होगा सर्थ हाँ तो एक एक काम करो इस द्रूब के अंगलियों के निशान जो हमें पोटल के कमरे में मिले हैं देखो वो हमारे पुलिस रेकॉर्ड़ में है क्या तो सकता है इसने पहले भी कोई खून किया सर्थ अर्दया सर्थ इस केकिन अगर में जाओ मापर राने के फोटो दिखा देखो कुछ पता चलता है क्या सर्थ सुभी दुपनवालों सो कुछ लिया सर्थ अगर यह लड़की दो तिक दिक पहले यहां आई भी होगी तो कौन याद रखेगा सर्थ अर्ड़े पाद दुस्ति इस लड़की को इस इलाके में देखा था दो दिन पहले यह तो रानी मैम साप का फोटो है सर तु मेंसे पैजानते हो ? जानता हूँ आप भी क्या मजाग करता है साभ रानी मैम साथ हमारी बिल्डिंग मे तो रहती है रानी इसी बिल्डिंग मे रहती है ? हाँ साब तो रानी तो अपने पती के साथ कही और रहती है नहीं नहीं साब, रानी में साथ इसी विल्डिंग में रहती है अपने पती के साथ हाँ लेकिन दो दिन से वो घर वापस नहीं आई है और नहीं उनके पती वापस आया है जेर उनका फ्लाइट दिखाना? गड़ी दिख रहा है सर खुन तो दिख रहा है वकर लाश कहा है लाश तो कहीं दिखनी रही शुकावा खुन है असर लगता है यह गुना आज नहीं हुआ है शायद एक दो दिन पहले हुआ होगा पर यह खुन है किसका प्रड़ी गर को अची तर से देखो करेगो लाश अभी भी घर में तो होगा यह सर तुम लोगों ने कोई चीकनी चिलनाने की आवाज नहीं सुने सर पूरा घर देख मारा सर लाश वाश कुछ नहीं है यह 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 तुम चश्मा भैंटो क्या आरे रानी का पती अनूझ है अज़य नहीं समझे यह देखो यह है रानी का पती अनूझ यह कौँ है साब इनहे तो आज मैं पहली बार देख रहा हूं रानी अपने पती के साथ रहती थी ना यह आपर पति के साथ ही रहती थी पर ये वाला पति नहीं अजय सहाब के साथ रहती थी। राणी के दोदो पति। पेडी, ज़रा अनुष को फोन लगा। उसे यहां फुला। पूछे तो सही हुसे। क्ये वो राणी का पति है या कोई और। सर फोन उठा नहीं रहा है सर अच्छा तुम्हारे पास इस अजय का नंबर है जी एक मैट सर 102098716 येलो सर इसका फोन तो स्वीच ओफ आ रहा है सर ओ एक पती का फोन लगने रहा वो उठाने रहा है दूसरे का स्वीच टॉफ आ रहा है तुमाल हो गया रडी मुबाइल फोन कंपनी वालों को कहो के वो ढून के बताए कि ये दोनों मुबाइल फोन इस वक कहा है बता तो करें कि ये अनुज और अजय किस एरिया में चुक के बैठे सर दूसरे होटिल के रूम के फिंगरप्रिंट्स मैच हो गए है सर किसके उगलियों के निशान तो ये देखिए रॉबिन नाम है इसका रॉबिन पेले भी दोडो कुन कर चुका है और भासी बीवी थी से और लिखाए कि कोर्ट में वकिल ने साबिच किया कि उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं थी और उसे असाइलम में भीज दिया गया बस ऐसी खबर लेके आँ जैसे सुनकर अभी जी तो कान अगाने लगे अरे मैं क्यों बाइए जो उगलियों के निशान तुम होटल की कमरे से उठा कर लाए थे ना वो मैच हो गए मैच हो गए किस से फुलदान से उस फुलदान से जिससे रानी का कतल हुआ था इसके मतलब खून करने के बाद उस सीधा उस कमरे में ही गया सालुंकी, अब मैं भी तुम्हें एक ऐसी खबर सुनांगा, जिसे सुनकर तुम नाचने लगोगी अब तुम बास जल्दी सुनाओ ना, मैं तो नाचने के लिए कब से बेता हूँ सालुंकी, वो जो उंगलियों के निशान मिले ना, वो एक खुनी के है, जो पहले भी दो दो खुन कर चुका है, और जिसे है दिमाग की बिमारी है ओ, ये बात है, सब अगे ये भी लिखा है कि ये अदमी है, असालम से भागा है सब अगर इसके पास होटल में रहने के लिए पैसे कहा से आए हूँ गिसे ने दिये हूंगे या पर किसी से लिए हूंगे बॉस ये खून किसी ने करवाया है सर रॉबिन को नाइट क्लब्स और डिस्कोज में जाने का बहुत शॉख था से और आखरी बार भी उसे एक डिस्को में ही अरेस्किया गया था से ओ, डिस्को में देर, आदेर, क्या, रानी के पती के फोन का पता चल गया तर ये पोन अजे है कहा है ये ये यहीं पर बताया था बाइल कंपनी वाले से बताया था के फोन यहीं करी जाए जाए जालो दूड़ से यहां पर कोई भी नहीं दिख लाए एक काम करो प्र जाए मेटल डिटेक्टर लिख रहा हुआ सहर है यहां चैज मारा है स्याओ तarta इनल निया से ते आ आए जई साथ बेंकषर भारतिकादिया की आए ज़िया एए सबें के अंदर खुद का देखते हैं इतनी बड़ी बोरी बोरी नहीं है कुछ और भी है इकालो इसे बार वे किचोंसे रहे है । कस दो बोरी देता लिलोग था सेवाल के ते अन्यों माय गौव्ड यह तो अजय है हाँ यह थे किसा यह फुली मार के खून किया देख अबशीत, कहीं ऐसा तो नहीं, कि रानी नहीं इसका खोन कर दिया और फिर वोटी चली गई सब रानी ने इसका खोन किया, अबरे होटल गई किटी पार्टी के लिए माँबे किसी ने रानी का खोन कर दिया पर मेरे समझ भी यह नहीं आ रहा है कि उसका असली पत्ती है कौन? यह अजे? या वो? अनुच? रानी और यह अजे? यह दोनों तो मर चुके हैं. अब बचता है वो अनुच. सर उस अनुच की चोच खोलनी पड़ेगी. प्रिडिक्स वेक, तो घर के पीजे के तरफ जाओ, देखो, बगदे का कोई रास्ता है क्या? यह जल्दी. बढ़ेगे! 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 मैं सार, मैंने किसी को नहीं मारा था हुआ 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 ह मुझे क्या पता था कि नानी वोट दूल के रेजिस्टर में जाकर मेरा नंबर और अड्रेस दिखवा देगी बहुत बड़ी बेवकूफ थी वो अजय का खुन तुम दोनों ने मिल कर किया है ना नहीं सर नहीं सर नहीं सर रही अभजित मैं ने तो सुनाता कि लोग अंजयने में गिरते हैं फिसलते हैं चोट लग जाते हैं वगर अंजयने में खून कुछ भी हो सकता है सर आजकल कुछ भी हो सकता है अजय को इन दोनों के अफैर्स के बारे में पता चल गया होगा तो खूल कर दिया है इन लोगों तूम कहा थे जब राणी ने एक बोली चलाई सर उस वक्ट में अपने घर में था सर फिर शूड़ तही सर मैं जूटने बोल रहा सर मैंने तो अजे की लाश को सिर्फ जमीन में गाड़ा सर और कुछ नहीं किया सर मैंने सर अजे इस कि अजे की लाश को तुमने जमीन मी गाड़ी अच्छा और फिर उस आद्मी को किसने वेज़ा राणी को मारने के लिए और उड़न में मैं तो राणी से प्यार करता ता सर कि बेंके भीजने लगा कि शिक्पा तुम्ने ने भीजा था उसे हाँ थाइस अट्राइज कि अलो क्या रॉबिन मिल्किया है का पे है अरे सुलो हा सर यह रॉबिन कौन है सर बो रहा है वो हा बो फ्रिडिक्स इसे माँ टेबल पे ली चागी तेक बताओ राणी को क्यों मारा तुम्ने राणी यह राणी यह राणी यह राणी यह राणी यह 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 बोल क्यों मारा है सर वान मिनिट है सर यह तो पूरा पागल है सर अभीजित, कई ऐसा तो नहीं कह रहा है, कि इसने पैसे लिए रानी को मारने के लिए, किसने पैसे दिये थे, मुझे पैसे दिये थे, बंदर ने, साप ने, और, बिच्चूने, तो बिच्चूने पैसे दिये थे, हाँ? किस बिच्चूने पैसे दिये थे? जो हुआ मेले पीचे जूबड़ा हुआ हाँ फॉट होँ जोड़े हां छुट हुट चुट पॉट हुट है सर तेखा मेरा हाग गंदा कर दिया सरीज्ड़ स्फितो बिच्छु बनाया इसने बिच्छु इंग मेंड़ अब कुछ समध़े कि अउन्हागे takes in mind कि मैं इते हाएए में तोर बंडर और सउाप कि बात कर रहा है ए हिए आट किस बिच्चु मंदर और सांप इसकी बात कर रहा है जलो पर तुम्हे गूमा के लाते है तो हम ज़नी ए पर उम्हें बाराइ बजनी मैं इससे, मैं तुम्हारे गर में ऐगा? मैं दिक्यू अगे और तूचिञ नगा ड्रब्यश्ट तुम्हारी नियुद से अट्यों मारी यहाज करती है तुम्हारी टीनर शार्यों तुम्हारा थननते हो यहाजे लिए यहाज़ बेरे को राखी कि अपर दोगी आप यहां जो के सर्फ यहां अचा हर आप आल कर दें आ एक उप मैं फोन कर ले ले यहां आप आप यहां जब उन्टस्त के अंटा आप लेगा अठा इस यहां आप लोगा यहां झाहर गुशाया है एक करे तो से अज़ और अचैल के लिए आप जब पहुआ ह यहाद शून बोल रह दोब को यहाद एक पार但 रणीक हता है कर रानी को जए से मारा भाध जैसे रानी को मारा था जू जू और पता द एप मिलत जा टा रानी और एस नहीं मारा मार कर दीजिए सर हम लोग ने जान कुछ कर कुछ भी नहीं किया रानी रानी तो हमारी दोस्ती हम उसे मारना नहीं चाहते थे नहीं मारना चाहते थे तो भी रॉबिन को पैसे क्यों दिये थे रानी का खून करने के लिए में आप कि दराने के लिए पैसे दिये & अपिर वे पता था कि वो उसे मार डालेगा विर बंगू वाचा निए ? सर्डरासल वह उसेखू रजी और हम चारू सेलिों ने मिले कि फैसला किया था कि पच्छिस पच्छिस लाइअने जमा करेंगे और वो पैसे जम्मा करके हम एक बुटीक खोलेंगे हमने फैसला किया था कि पैसो का हिसाब किताब रानी देखेगी तो अपने हिस्से के पच्चीस लाग उसे दे दिये मेर फिर क्या हुआ इतना सारा रुबिया देखकर उसकी लियत खराब हो गई और हम सब का रुबिया लेकर वो अपने बॉइफिर्ट के साथ भाग जाना चाहती थी इसलिए सर हमने अपने पैसे वसूलने के लिए ये सब किया हमें क्या फालब था कि ये पागल उसको जाके मार ही देगा रॉबिन को तो सजा मिलेगी ही मिलेगी लेकर राणी के खून के लिए तुम तीनों भी जिम्मेदार ही